नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आयोग ने अपनी वेबसाइट पे एक नोटिस अपलोड किया है जिसके बारे में हम बात करेंगे और साथ में जूनियर असिस्टेंट 2019 वाले की परीक्षा कब तक हो सकती है इस पे भी हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कनिष्ठ सहायक भर्ती 2016 की। इसमें दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि इसके लिए टाइपिंग का शेड्यूल आ चुका है, तो इसमें दोस्तों कुछ चेंजेस किया गया है, वो मैं आपको इस वीडियो में दिखा देता हूं कि क्या चेंजेस हुए हैं किस डेट में। ये तेरह तारीख का दोस्तों नोटिस अपलोड हुआ है। इसमें क्या हुआ है, जो आपकी परीक्षा तेरह और चौदह तारीख को होने वाली थी, अब वो जो परीक्षा है टाइपिंग की वो बाईस और तेईस तारीख को होगी। और ये आप देख सकते हैं पूरा शेड्यूल बनाकर बता दिया गया है। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि जूनियर असिस्टेंट 2019 वाली जो परीक्षा है वो कब तक होने की संभावना है, क्योंकि उससे रिलेटेड अभी नोटिस अपलोड नहीं हुआ है, मगर जो दोस्तों जानकारी मिल पा रही है उसके आधार पर मैं आपको बताता हूं। इसमें क्या है दोस्तों, कैलेंडर में बताया गया था कि प्रथम पक्ष में परीक्षा होनी है। प्रथम पक्ष का मतलब हो गया दिसंबर का प्रथम पक्ष एक से लेकर पंद्रह। अब आपको पता है दोस्तों आठ तारीख को तो आपका परीक्षा लगी हुई है सी टेट की, ठीक है, तो सेंटर एंगेज रहेंगे। इसके अलावा दोस्तों आपकी पंद्रह तारीख को आपका यूपी पीसीएस की भी परीक्षा है, अपर पीसीएस की। मगर आपने देखा होगा कि अब जो आयोग है वो ऐसे दिनों में भी एग्ज़ाम कराने लगा है जिनमें सैटरडे संडे ना हो, मगर इसके चांसेस कम हैं। तो ये हो सकता है कि ये जो परीक्षा है ये आपके पंद्रह तारीख तक ना ना होकर इसके आगे और शिफ्ट हो सकती है। तो जैसे ही कोई ऑफिशियल नोटिस मिलेगा दोस्तों मैं आपको जानकारी दूंगा। आप तैयारी करते रहिए। और जूनियर असिस्टेंट की परीक्षा से संबंधित डेली मैं पचास क्वेश्चन की सीरीज चला रहा हूँ, ठीक है। पूरा प्लेलिस्ट बना दी गई है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से चाहें तो उसे चेक कर सकते हैं। अच्छी लगे तो देखिए, नहीं अच्छी लगे तो मत देखिए, ठीक है। तो मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूं कि हम जूनियर असिस्टेंट के लिए कंटिन्यूस आपके लिए वीडियो बना रहे हैं। जल्दी मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।